आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, इस क्वेश्चन में क्या गिवन है, which of the following ions has same number of unpaired electrons as that of V3+ ion. ठीक है, तो देखो पहले V3+ में देखेंगे, V3+ में कितने unpaired electrons होंगे। गाइस इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा आर्गन 18। ठीक है, पहले मैं वी का लिख रहा हूँ, वेनेडियम का लिख रहा हूँ, फिर V3+ का लिखूंगा। तो मैं इसको क्या कर देता हूँ, वी रख लेता हूँ वेनेडियम। देखो आर्गन 18, फोर एस टू, इसका 23 होता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, एटॉमिक नंबर 23 होता है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा थ्री डी थ्री। ठीक है गाइज, V3+ क्या हो जाएगा, आर्गन 18 थ्री डी टू। तो इसके अंदर unpaired electron कितने आ गए, अगर मैं देखूं तो unpaired electron हो जाएंगे, ये डी के 5 ऑर्बिटल्स हैं, इनको मैं थोड़ा ढंग से बनाता हूँ। जो डी के 5 ऑर्बिटल होंगे उसके अंदर, डी के ऑर्बिटल के अंदर जो 5 पार्ट्स होंगे उनमें ही ये दो इलेक्ट्रॉन आएंगे, मतलब दो unpaired electron है। ठीक है, अब हमें इनमें से ये देखना है कि दो unpaired electron किस में है। ठीक है गाइस, तो देखो क्रोमियम है, सी आर का क्या होता है 24 होता है, एटॉमिक नंबर 24 होता है। तो जब 24 होगा तो आर्गन 18, फोर एस टू और थ्री डी फोर, तो थ्री डी फोर की बजाय हम थ्री डी फाइव करेंगे और इसको स्टेबल बनाने के लिए क्या कर देंगे, फोर एस वन। ठीक है गाइज, अब इसमें 3 पॉजिटिव करेंगे तो एक तो एस का गया और दो डी के गए, मतलब बचे कितने, 3। तो इसमें unpaired electron कितने हो जाएंगे, 3। तो हमें चाहिए 2, ये गलत हो गया। अगले केस में आ जाओ गाइज, मैंगनीज 2 पॉजिटिव। ठीक है, तो ये जो किसके लिए, क्रोमियम के लिए किया था तो 24 था, इसके लिए 25 होता है, तो इसके लिए जस्ट सेम रहेगा पूरा प्रोसीजर, एक इलेक्ट्रॉन बढ़ रहा है तो unpaired इसमें एक अभी बढ़ जाएगा। ठीक है, ये हर केसेस में पॉसिबल नहीं होता ऐसे, लेकिन जब तक हमारी पेयरिंग स्टार्ट नहीं हुई है, मान लो ये डी है, ठीक है, अब यहाँ पर हम एक एक ऐड करते जा रहे हैं, तो उसमें 3 थे, अब वो डायरेक्ट ऐसे आएगा अब चौथा। ठीक है, अब आता है निकिल 2 पॉजिटिव। निकिल में क्या हो जाएगा, electronic configuration argon 18, four S two, three D eight. ठीक है, थ्री डी एट है, अब पेयरिंग हुई है, अब कुछ अलग आएगा। तो इसमें निकिल 2 पॉजिटिव करेंगे तो फोर एस टू विड्रॉ हो जाएगा। अब 8 इलेक्ट्रॉन मैं इसमें भरता हूँ, देखो 5 हो गए, 6 7 8, unpaired कितने बचे, एक और ये 2, तो 2 ही हमें चाहिए थे, 2 unpaired electron, ये सही हो गया। अगला है एफ ई थ्री पॉजिटिव, अब ये इससे निकिल से अगला केस हो गया 26। ठीक है, इसमें एक इलेक्ट्रॉन यहाँ बढ़ा और एक यहाँ, यहाँ भी बढ़ा, मतलब वो सेम रह जाएगा। चलो इसको सोल्व कर लेते हैं, इसमें कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ रही है। आर्गन 18, फोर एस टू, थ्री डी सिक्स में से तीन हटाऊँगा तो एक यहाँ से हटेगा, एक यहाँ से, थ्री डी फाइव बचेगा, तो पाँच unpaired इलेक्ट्रॉन हो गए, तो ये भी नहीं होगा। तो गाइज हमारा आंसर कौन सा आ जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री मैच हो गया है, निकिल टू पॉजिटिव, उसमें क्या होगा, same number of unpaired electron as that of V three ion. ठीक है guys, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।